नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का हमारी इस यूट्यूब चैनल स्टड़ी भी तरवी पर प्यारे साथियों आज की इस लेक्चर में जो हम 5 कोच्चंस आपको बताने वाले हैं यह आपके बिहार बोड़ एक्जाम 2025 के लिए काफी ज़्यादा MBBI सावित होने वाला ह जो की चैनल से है और बार बार पूछा गया कोच्चंस है हम इसी important कोच्चंस को लेके आये हैं उसी important कोच्चंस को प्यारे साथियों जो की आपके एक्जाम के लिए काफी ज़्यादा important है तो time based बिल्कुल भी नहीं करेंगे कम समय में ज़्यादा कोच्चंस करने काम लोग परियास करते हैं जैसा कि आप देखते हैं तो चलिए start करते हैं history के chapter 1 के total short जो questions बनते हैं आपके एक्जामें दुन नंबर में पूछे जाते हैं तो उसको जराम लोग clear करते हैं आज की chapters के हिसाब से चलिए पहला number questions को चलते हैं सबसे पहले देख लिजिए chapter number 1 है और क्या है इट मन की अबम अस्थिया हरपा सब्यता से related तो short यहाँ पे questions answer जो है लगूतरिय प्रश्न का solution आधम करने वाले हैं तो जैसा कि आपको पता है कि काफी important questions का सिर्फ solution यहाँ पे आपको कड़ाया जाता है चाहे हो objective हो या subjective लगातार हम लोग आपके तयारी में रामबान साव evaluation यानी 2020 के annual exam में पूछा गया तो हम लोग इसलिए इस questions को लेके आएगे हैं सबसे पहले आप यह समझेए 2020 के annual exam में पूछे गये हैं तो हो सकता है कि 5 साल बाद आपसे यह 2025 में पूछ ले क्योंकि ऐसा बहुत बार examiner के माइन में आता है कि 2020 में जब पूछा गया तो क्यों हम 5 साल बाद फिर से इस questions को repeat कर ले एक बार और तो 100% यह questions आपका आ सकता है तो इसलिए questions को जो है आप लोग ध्यान प्रूबक देखेंगे अभी लेक किसे कहते हैं चलिए जड़ा solution करते हैं कहता है answer में तो हम तो उमीद आपसे यही करेंगे कि आप दो number वाले जो भी questions बन कहते हैं तो अभिलेक पत्थर धातू आदी की सथो पर उतकरिन किये गए पाठन समागरी को कहते हैं क्या अभिलेक जो होते हैं अभिलेक कहने का मतलब होता है जो पुराने वस्तुवों जो होती है उनके बारे में जो लिखाए गया उसको हम लोग अभिलेक कहते हैं तो वह यह मुख्य रूप से सासको का राज्या देश होता था यह क्या होता था किसी सासक का क्या था राज्या देश उस हिसाब से जो है वो राज्य को चलाता था सबसे प्राचीन अविलेक असोक के प्रस्तर अविलेक है क्या है सबसे अगर आपसे अब्जेक्टी में पूछा जाए रोधा ध्यानपूर्वक देखेंगे सो वर्स पहले का अगर कुछ हमको पता करना होगा तो कोई ऐसा वहां के समागरी उठा के देखेंगे जिस पर कुछ न कुछ मिलती है जैसे आज हम यहां पर है और सो साल बाद जब हमारे कोई ऐसे वनसज आएंगे तो हम कुछ यहां पर लिक के जाते हैं माली जो कोई देवा होती है तो मिलता है तो यह क्या है जनकारी प्राप्त करने का क्या होता यह प्राथमिक स्रोत मानी जाती है तो उमीद है कि इस कोचंस को आप अच्छे तरीके से समद गये होईएगा अविलेक किसे कहते है और 100% यह भी उमीद है कि 2-3 लाइन में इसका जबाब देंगे बि इतना अगर आप लिखते हैं तो दो नमबर उमीद रखिये कि 100% आपको दिये जाएंगे साथी साथ 2-4 लाइन और भी आप इसमें लिख सकते हैं लेकिन आपको यहाँ पे महाभारत बिलकुल भी नहीं लिखना है यह भी आपको ध्यान देना है चलिए तो चले हम लोग आप क्या समझते हैं यानि what do you understand by यहाँ पे आर्कलोजी ध्यान देंगे 2019 के एन्वल एक्जाम में हैं जैसा कि हमने बताए कि 2020 में जो पूछा गया वो 2025 में भी पूछा जा सकता है और 2019 में पूछा गया यह भी यह 2025 में अल्रिडी पूछे जा सकते हैं यह भी याद 100% सवाल आपका शेवर है कि यह आपके एक्जाम में देखने को मिलेगा तो जरा ध्यान देंगे कि पुरातत्व से आप क्या समझते हैं जरा बताने का प्रयास करें सभी लोग अपना अपना कॉमेंड जो है थोड़ा इसके बारे में जो भी जानते हैं वो अपना कॉमेंड जो है यहां पर कमेंड बॉक्स में डालने का प्रयास करें तब तक मैं यहां पर थोड़ा निटेवर्ग को देख रहा हूं तो बताएगा कि पुरातत्व से आप क्या समझते हैं जरा बताने का भी आप लोग प्रयास करेंगे तो चलिए चलते हैं हम आप बताते हैं तो जैसा कि हमने बताया है उत्त खनन जब किया जाता है उससे जो भी हमें समाग्री प्राप्त होती है उससे को हम क्या कहते है पुरातत्व यानि पुराने जवाने का तथ्ब kuढ़ात्व का मतलब क्या हूँगा। इसमें मुर्तिया जैसे कि अभी बहुत सारे जगा पर मिट्टी खनन होती है तो बहुत सारे मुर्तिया प्राप्त होती है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं पुरा तत्ब बोलते हैं और सिलालेक जो इस पर बहुत चीजे लिखी हुई मिलती है अस्थी अवसेज मिट्टी के बरतन सिक्के पासन उपकरण आदी आते हैं जो भी गल नहीं सकते हैं प्यारे बच्चों वैसे समागरी दबे विरते मिट्टी के अंदर और जब खुदाई होती है और बाद में इसको देखा जाता है तो इसी को हम लोग बोलते हैं क्या पुरा तत्ब ये सभी चीजे किसी का आलखंड की प्राथमिक एतिहासिक स्रोत मानी जाती है जैसा कि देख सकते हैं दोनों कोचंस आपस में रिलेटेड है लेकिन कोचंस का मेनिंग बिल्कुल अलग है यही कोचंस जो है 2020 में पूछा गया और यहाँ पे 2019 में देख सकते हैं और लेडी पूछा गया यानि एक ही परकार के सेम टू सेम थोड़ा डिफ्रेंट है लेकिन कोचंस पूछे गया है तो इस परकार के कोचंस तो हम 100% शूर हैं कि आपके एक्जाम में देखने को मिलेगा चलिए तिसरा नम्र सवाल को जड़ा फोकस करते हैं और ध्यान देंगे कारवान चाउदा बीधिक के बार जाते हैं कि तिथी निर्धारन की बेग्यानिक बीधि को कारवन चाउदा बीधि कहा जाता है इस बीधि की खोज जो है अमेरिका के परख्यात रासायन सास्त्री बी एफ लीवी द्वारा सन 1946 में की गई यह actually science के related questions है बट science वाले student को यह नहीं पता होगा कि कारवन चाउदा बीधि के बारे में अगर आप उससे पूछेंगे तो बिलकुल भी हमें उमीदे के नहीं बता पाएंगे लेकिन यह आपके history में दिये गए इतिहांस इसी को कहा जाता है कि बहुत-बहुत कालखरण के जो भी वस्तुए होती है उसके बारे में इसमें लिखा होता है तो आप लोग अच्छे से इसको पढ़िएगा और जरा हम इसे अरिफ्रेस करते हैं और फिर से समझाने का प्रयास करते हैं कि कारवन चाउदा बेधि के बारे में आप क्या समझते है तो तितिनिरदारन की व इस बीधि के अनुसार जो है किसी भी जीवित बस्तुख में कारवन बारा जैसा कि नॉर्मल क्या होता है कारवन बारा होता है याद रखेंगे कारवन बारा मिर्त्यू एबं कारवन चाउदा समान मात्रा में पाया जाता है अथवा बिनास की अवस्ता में कारवन बारा तो इस्थी रहता है मगर कारवन 14 कारणे रंतर्च है होने लगता है जब किसी बस्तु की बिनास होती है कारवन मुझे पाई जाती है तो बिनास बस्ता में कारवन 14 कारणे रंतर्च है होने लगता है जिस पदार्थ में कारवन 14 की मातरा जितनी कम होती है वो उतना ही प्राचिंत तो यही होती है कारवन डेटिंग जिसमें करवन klein की मातरा जितनी कम पाई जाती है उतना ही वो प्राचिंतम माना जाता है याध रखेंगे और कारवन 12 की मातरा जितनी इस्थिर रहती है वो मतलब अभी new है new बस्तु है अगर वो कारवन 14 की मातरा जितनी कम हो जाती है तो माने जाती है कि ये बस्तु जो है बहुत प्राचीन काल का तिन नमर कोचंस उम्मीद है कि अच्छी तरीके से समझ में तो आ गया होगा विल्क सब्यता तो आपकी एक्जाम के लिए महा MBVI कोचेंस रहता है क्या रहता है प्यारा सत्यों महा MBVI जयसा कि यह objective में धुम मचाते हुए आता है हरपा सब्यता साथीा सब्यक्पि में भी पूचे जाते है हरपा सब्यता की विश्तार की भी बिचना करें 2009 के एन्माल एक्जाम म पर इधर भी पूछे गया, यहाँ पर मैं नोटेट नहीं किया हूँ, इंग्लीज में देखें, तो discuss the extent of the Harapan civilization, तो civilization का मतलब भी सब्व्याता होता है, इंग्लीज में भी हमने लाया है, ताकि आपका disturbance बिल्कुल भी ना हो, कभी-कभी meaning जो होती है, इंग्लीज वाला ही हिंदी में छाप दिया जाता है, ऐसा paper में कई बार देखने को मिला है, जैसे कि आपको objective में भी देखने को मिल सकता है, तो हरपा सब्याता के बिस्तार की बेविचना करना है, चलिए करते हैं, जरा ध्यान पुरभग सुनेंगे, काफी important topic पर हम बात कर रहे हैं, आज chapter number one के subjective questions, जो कि अभी लगातार चलती रहेगी, और फरते chapter से 5 ऐसे questions उठा के आपको दिये जाएंगे, जो कि आपके exam के लिए काफी रामबान होगा, PDF लेने के लिए टेलेग्राम चैनल को जोईन कर लेंगे, साथी साथ WhatsApp ग्रूप भी आपको लिंक जो है, इसी वीडियो के नीचे description में प्रोवाइड कर दिया जा रहा है, तो चलिए हरप्पा सब्याता का उदय भारतिये उप महादेब के पश्मी भाग में हुआ था, सबसे पहले हरप्पा सब्याता का उदय भारतिये उप महादेब के पश्मी भाग में हुआ था, रंगनाथ राओ महोदे के अनुसार हरप्पा सब्याता का विस्तार पूर्व से पश्म तक 1600 किलो मिटर एबं उत्तर से दच्छिन तक 1600 किलो मिटर है, यह सब्याता उत्तर में कास्मीर के मांडा जीले से लेकर दच्छिन में नरमादा नधी के मुहाने तक और पश्म बलुचिस्तान के मकरान टट से उत्तर पूर्व में मेरर तक फैली हुई है, यानि हम क्या सकते हैं कि हरप्पा सब्यता कोई जोटा सब्यता नहीं है ये प्राचीन सब्यता है साथी सात बहुत दूर तक पहली हुई है, इसका छेतरफ़ल त्रिवजाकार है कोछी इस प्रकार के त्रिवजाकार है और मैप भी आपके इस questions में दे रखाएं किधर से किधर तक है साथी साथ लगभग यहां पर कितना है कहाई दाइस हजार दस जार लाख दस लाख देख सकते हैं बारा लाख निनाने में हजार छोस वर्ग किलोमीटर में फैला है तो यह तो आप बिल्कुल इस डाटा को नोटेट कर ले यह डाटा आपकी एकजाम के लिए काफी राम प्राचीन मिस्र या मुसोपोटामिया से बढ़ा है यानि आप देख सकते हैं हमारे प्रोस्वी मुल्क पाकिस्तान अतंकवाद का देश जिसे कहा जाता है हमारे भारत के द्वारा तो उनके छेतर फल से भी बहुत बढ़ा है हरपा सब्याता कह सकते हैं कि यहां पर पाकिस्तान अब प्राचीन मिस्र जो है मिस्र भी एक देश है और मुसोपोटामिया भी एक देश है उससे भी बढ़ा है हरपा सब्याता 12,99,600 वर्ट किलो मिटर में फैला हुआ है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितना जादा इस हरप्याता की प्राचीनतम उप्योग होगी अब कहता है अब तक इस सब्याता की लगभग एक हजार अस्थल का पता चला है पर अब जो हम इतना कहना चाहते हैं कि अगर आप इस पॉइंट के कुछ-कुछ बाते अगर बिल्कुल माइंड में अगर आपको सेट हो जाएगी तो आप दू जामनर को यसा लगएगा कि बिल्कुल डीपली पढ़ा हुआ है और इसको हड़े के डाटा याद है जैसे कि आप डाटा लिख दिये कि 12,99,600 समझ गया एक जामनर चेक करने वाला भी कि बिल्कुल डाटा याद है या इसका मतलब कोच्छ बिल्कुल राइट होगा आगे भ आप लिखते हैं तो दोर नंबर तो आपका फिक्स हो जाएगा ये भी आप उमीद रखिए अभी सभ्यता के लगबग 1000 अस्थलों का पता चला कौन से हरपा सभ्यता के 1000 अस्थल का अभी तक पता चल चुका है जिनमें नगरों की संक्या देखा गया तो केवल 6 है नगर मतल लोथल काली बंगा और बनवाली है इस सभ्यता के अवसेश गुजरात राज्ये में रंगपूर एवं रोजदी में भी मिले हैं तो ये भी इंपोर्टेंट टॉपिक के इंपोर्टेंट पॉइंट है इसको जरूर नोटेट करके रखिए अपने बोक अपने कॉपी में ता कोचन्स आपके एकजाम में बिल्कुल आए तो हरप्पा सभ्यता की जल निकासी प्रानाली की क्या विस्यस्ता थी प्रश्ण वाचक चील लगा हुआ है और आपसे पूछा जा रहा है कि हरप्पा सभ्यता की जल निकासी प्रानाली की क्या विस्यस्ता थी What were the features of a drainage system of European civilizations? 2020 में ओल लेडी पूछा गया सवाल है तो हम उसी questions को लेके आये हैं जो कि ओल लेडी पूछे गये हैं और आपकी 5 साल वाद 200% रिप्टेड होंगे चलिए हरपा सब्यता की जल निकासी परनाली की कुछ बिस्षिस्ताओं के बारे में जल हम वर्नन करें तो हरपा सब्यता की जल निकासी परनाली काफी बिक्षित थी नगरों में नियोजित जल निकासी परनाली आधुनिक नगर योजना के समान थी क्या थी? आधुनिक नगर योजना जो है उसकी समान जो है हरपा सब्याता के जलनिखासे पर नाली के अधार पर विक्षित की गई यहां के नगरों में घरो, नालिया, सरकों का एक साथ नियोजन के रूप में निर्मान कराया गया सरकों के तरह नालिया भी एक दूसरे के समकोन पर काटती थी घरों से पानी गली के नाली में तथा वहां से सहर के मुख्य नाली में जाती थी नालीों में जगा जगा चह बच्चे बने थे जिसे कूडा कच्रा मुख्य नाले में नहीं जाता था तो देख सकते हैं कि इसी परकार कुछ आम भासा में यह कोच्चंस लिखे गए तो आपको भी इसी परकार से लिखना है और उमीद यही रखना है कि यह कोश्चन जो है MBVI है और आपके एक्जाम में BC वी बोर एक्जाम 2025 में काफी बार यह कोश्चन पूछे गए और 2025 में भी आपके एक्जाम के लिए MBVI साबित होगा प्यारे बच्चों यह 5 कोश्चन जो देने का प्रयास किया हूँ उमीद है कि दोवारा आप इस वीडियो को देखते हुए अपने कॉपी में लिखने का प्रयास करें सभी कोश्चन आपको याद हो जाएगा साथी साथ वीडियो को अच्छा लगा है तो शेर करने का प्रयास करेंगे उन सभी बच्चों के पास जो की 2025 में एकजाम देने वाले हैं सभी गुरूप में जोईन हो जाएए टेलिग्राम चैनल का भी लिंक दे रहा हूँ इसी डिस्क्रिप्शन में वार्टसब चैनल का भी लिंक प्रोवाइड को कर रहा हूँ तो आज के लिए इतना ही तब तक के लिए बैबैटे केर्ज जय हिंद एंड जय वारत पढ़ते रहे और वरते रहे